हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? ERAWORLD में आपका स्वागत है। उम्मीद कर रहा हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। पढ़ाई लिखाई आप लोग जो है अपना जोर शोर से कर रहे होंगे, क्योंकि चुनाव के जस्ट बाद जो है आप लोगों का पेपर है। तो आप लोगों को जैसे बताना चाहूँगा कि जो है लाइक कमेंट सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को और आगे बढ़ाइए। हमारी टीम थोड़ा सा बढ़ेगी जो है, जैसे हमारा परिवार है ना, एक प्रकार से ERAWORLD क्या है, एक परिवार है। तो जानते हैं कि जिस तरीके से परिवार बढ़े बढ़ेगा हम लोगों का, तो हम लोगों का मोटिवेशन भी बढ़ता जाएगा। तो मोटिवेशन के लिए लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करते रहिए। व्यू भी बहुत कम आ रहा है। कमेंट करके आप जो है बता सकते हैं कि कैसे क्या है और क्या जो है इसमें सुझाव आगे किया जाए। तो बता दें कि 11 ए एम पर हमारा फ्री क्विज चल रही है और 12 पी एम पे जो है पेड क्विज हो रही है। तो जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं हमारे दिए गए नंबर से संपर्क कर सकते हैं और जुड़ सकते हैं। एक मार्च से एक मार्च से हमारा जो है इनलाइटमेंट नामक जो कोर्स स्टार्ट हो रहा है पीसीएस के लिए, उसमें एडमिशन चल रहे हैं। जिनको भी एडमिशन लेना है, बहुत ही मिनिमम प्राइस रखा गया है, तीन सौ रुपये है। तो जो है आप एडमिशन ले सकते हैं उसमें और फुल गाइडेंस के साथ जो है तैयारी करवाई जाएगी। तो देखते हैं कि पॉलिटी का ये जो जो है चल रहा है पूरा सीरीज, तो आज हमारा राज्य मंत्री परिषद है और राज्य मंत्री परिषद में जो क्वेश्चन बनते हैं तो उनके बारे में जो है हम आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं कि राज्य मंत्री परिषद में पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति उपबंध किस अनुच्छेद में निहित है? अनुच्छेद एक सौ उनसठ, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ, अनुच्छेद एक सौ नवासी। तो किस अनुच्छेद में ये निहित है? अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट। इसी के तहत जो है मुख्यमंत्री की क्या किया जाता है, नियुक्ति किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, उसे मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है जो विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल के नेता को, राज्यसभा में बहुमत प्राप्त दल के नेता को, लोकसभा में प्राप्त दल के नेता को, राष्ट्रपति जिसे चाहे। नहीं, जो हमारा विधानसभा चुनाव होता है जो भी प्रेजेंट में चल रहा है, पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं। ठीक है, कमेंट करके बताइएगा पांच राज्यों कौन कौन से हैं जहाँ पे अभी चुनाव हो रहा है। जैसे कि अपने उत्तर प्रदेश में हो रहा है और चार राज्यों में कहाँ पे हो रहा है, वो कमेंट करके बताइएगा। पांच राज्यों में जहाँ जहाँ पे चुनाव हो रहा है। तो विधानसभा का जो बहुमत प्राप्त दल का नेता होता है राज्यपाल, उसी को जो है अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के तहत क्या करता है, मुख्यमंत्री पद की नियुक्ति करता है। ठीक, आइए देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
विधानमंडल का सदस्य न होते हुए भी कोई व्यक्ति कितनी अवधि तक मुख्यमंत्री रह सकता है? छः महीने, छः साल, छः सप्ताह, छः दिन। तो वो छः महीने रह सकता है। छः महीने के अंदर उसे विधानमंडल का सदस्य होना, यानी कि कहीं ना कहीं से उसे जो है चुनाव जीतना पड़ेगा। ठीक है, तो ये समझ रहे होंगे अभी पश्चिम बंगाल का जो केस हुआ था, पश्चिम बंगाल का ममता बनर्जी वाला केस, ठीक है, नंदीग्राम से वो हार गई थी, तो मतलब दूसरी जगह से फिर उनको क्या करना पड़ा, लड़ना पड़ा और जो है चुनाव जीतना पड़ा। तो फिर भी जो है अगर आप जो है नहीं जो है हैं तो सदस्यता आपको जो है लेनी ज़रूर पड़ेगी, यानी कि छः महीने के अंदर आपको कहीं ना कहीं से जो है जीतना पड़ेगा। आइए देखते हैं चौथा क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, राज्य के वास्तविक शासन का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री। तो राज्य के वास्तविक शासन का अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। जिस प्रकार से अगर देश की बात की जाए तो हमारा वास्तविक जो है शासन कौन करता है? प्रधानमंत्री करता है। उसी प्रकार से अगर राज्य लेवल की बात की जाए तो उस समय जो है अध्यक्ष जो है प्रमुख कौन हो जाता है? मुख्यमंत्री हो जाता है। ठीक है, और टॉपिक वाइज जो हमारा ये सेशन चल रहा है इसे आप फॉलो कर रहे होंगे तो आपकी प्रैक्टिस हो रही होगी। बेसिक जो है पढ़ते रहिए और हम लोग यहाँ पे जो है प्रैक्टिस करवा ही रहे हैं। ठीक है, बाकी फ्री क्विज में अगर ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हैं। अभी नए जो है आपको नंबर बता दिया जाएगा। मंत्रियों का चयन तथा विभागों का विभाजन राज्यपाल किसके परामर्श से करता है? प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति। तो किसकी सलाह पर करता है? मुख्यमंत्री। जिस प्रकार प्रधानमंत्री में आपने देखा था कि प्रधानमंत्री की सलाह पर जो है राष्ट्रपति यही कार्य करता था। ठीक है, सेम वही प्रोसेस चल रहा है राज्य वाले में भी। ठीक, आप जो है अब छठा क्वेश्चन आते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? मुख्यमंत्री, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति। कौन इसका प्रतिनिधित्व कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। ठीक, राष्ट्रीय विकास परिषद के में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, सातवां क्वेश्चन। मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? राज्यपाल, लोकसभा अध्यक्ष, मुख्यमंत्री या सभापति। तो मंत्रिपरिषद की अगर जब बैठक होती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? हमारा मुख्यमंत्री करेगा। ये छोटे-छोटे क्वेश्चन है वन लाइनर टाइप से जो इनकी प्रैक्टिस करवा दी जा रही है। जो भी ये सेशन देख रहे होंगे पूरी पॉलिटी आपको जो है बेसिक तो आपका क्लियर हो जाएगा, बाकी जो भी बुक आप रखे हैं उसको बार-बार जो है पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। ठीक है, आइए देखते हैं आठवां क्वेश्चन। राज्यपाल को प्रशासन तथा विधायन संबंधी सभी प्रस्तावों की जानकारी कौन देता है? सभापति, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री। तो राज्यपाल को प्रशासन एवं विधानसभा प्रस्तावों की जानकारी कौन देता है? मुख्यमंत्री देता है। ठीक है, जिस प्रकार से प्रधानमंत्री किसको दे रहा था? राष्ट्रपति को दे रहा था। ठीक है, सेम प्रोसेस वही चलता है, सेम प्रोसेस जो केंद्र में प्रधानमंत्री कर रहा है वही कार्य राज्य में हमारा कौन करेगा? सीएम करेगा। जो कार्य वहाँ पे राष्ट्रपति का है वही कार्य राज्य में किसका होता है? राज्यपाल का होता है। ठीक है, तो ये इन चीज़ों को जो है समझने में बहुत दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। बस हाँ, जैसे क्वेश्चन जो किस तरीके से जो है बदल जाते हैं, अपना पैटर्न बदल लेते हैं, उसको समझने की ज़रूरत है। ठीक, मंत्री परिषद का गठन कौन करता है? राज्यसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यपाल, सभापति। तो मंत्री परिषद का गठन कौन करता है? राज्यपाल करता है। किसकी सिफारिश पर? मुख्यमंत्री की सिफारिश पर करता है। ठीक, ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि नहीं? मंत्री परिषद का एक गठन किया जाएगा। जैसे हमारे केंद्र में मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद ये सब होते हैं, राज्य मंत्री ये सब होते हैं, उसी प्रकार से ये यहाँ पे राज्य में भी क्या होगा, मंत्रिपरिषद का गठन होता है कि नहीं होता? यहाँ पे भी तो जो है गृह राज्य मंत्री होते हैं, यहाँ पे भी जो अब जो है वित्त मंत्री होते हैं राज्य में भी। ठीक, तो इसी तरीके से दसवां क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, मंत्री परिषद का गठन राज्यपाल किसकी सलाह से करता है? उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, सभापति, मुख्यमंत्री। तो मंत्री परिषद का गठन राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर करता है। ठीक, तो ये दस क्वेश्चन हमारे जो है इस टॉपिक से थे। अब हमारा जो है अगला टॉपिक जो हमारा शुरू होता है उसके बारे में देखेंगे, राज्य विधानमंडल एवं विधानसभा। ठीक है, तो ये भी ज़बरदस्त टॉपिक है। तो अब जो है इसके बारे में हम जो जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं, आठ दस क्वेश्चन, इस पे भी हम लोग चर्चा करते हैं। आइए देखते हैं हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन क्या कहता है। आंध्र प्रदेश राज्य, आंध्र प्रदेश राज्य जो है भाषाई आधार पर सबसे पहला राज्य बना, तो इसमें जो है विधान परिषद भी था। तो आंध्र प्रदेश राज्य में विधान परिषद कब समाप्त की गई? 1985 में, 1975 में, उन्नीस सौ बानवे में, 1971 में। तो आंध्र प्रदेश में विधान परिषद की समाप्ति कब की गई? 1985 में की गई है। ठीक है, याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन अगर हम आगे बढ़ें इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तो हमारा 12 नंबर का क्वेश्चन अब तमिलनाडु से रिलेटेड है। अब आप लोगों को एक चीज़ और कमेंट करके बताना है कि अभी वर्तमान में, अभी जो हमारे वर्तमान में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, इनमें जो है विधान परिषद कहाँ कहाँ पे है, कितने राज्यों में विधान परिषद है। अब नहीं है तो सर्च करके जो है उसको जानकारी तो ले सकते हैं ना अदर रिसोर्सेज से, मतलब कहाँ कहाँ पे विधान परिषद है, कितने राज्यों में विधान परिषद है, ठीक है, वहाँ उसकी सीटें कितनी हैं, ठीक है। तो ये कहीं अलग से जो है पढ़ाया नहीं जाता है। जब ये क्वेश्चन आता है तो हमारा माइंड जो है क्या होता है कि स्ट्राइक करता है कि अब हमें जो है इसके बारे में जानकारी ले लेनी चाहिए पूरी। तो अब बताइए कि तमिलनाडु राज्य की विधान परिषद कब समाप्त की गई? 1975 में, उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ छियासी में। तो तमिलनाडु राज्य की विधान परिषद कब समाप्त की गई? उन्नीस सौ छियासी में, राइट। तो इसी तरीके से अब आप लोग इतना चेक करिए कि कितने राज्यों में हमारी विधान परिषद है और वहाँ कितनी कितनी सीटें हैं, ठीक है। ये नया क्वेश्चन मतलब ऐसे नहीं हो, याद हो जाता है, ऐसे क्वेश्चन के फॉर्म में ही जब आपको कहीं मिलता है एकदम एट रैंडम, फिर आप उसको जो है पढ़ने की कोशिश करते हैं तो वो जल्दी तैयार हो जाता है। किसी राज्य के लिए विधान परिषद का सृजन करने के लिए कानून बनाने की शक्ति किसे प्राप्त है? किसी राज्य के लिए विधान परिषद का सृजन करने के लिए कानून बनाने की शक्ति मंत्रिपरिषद को, संसद को, राज्यपाल को, सभापति को। तो किसी राज्य के लिए अगर विधान परिषद बनाया जा रहा है तो इसकी शक्ति जानती हो संसद से ही सब कुछ होता है। और संसद किससे मिलकर बनती है हमारी? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से, ठीक। आइए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। चौदह नंबर का क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, उत्तर प्रदेश के विधान परिषद में कुल कितने सदस्य होते हैं? देखिए उत्तर प्रदेश में विधान परिषद है। अब उत्तर प्रदेश का जैसे कि जो है आपको पता चल गया कि निन्यानवे, एक सौ एक, सौ, अट्ठानवे, तो कितना है? सौ है, ठीक है। इसी प्रकार से और कहाँ कहाँ किन किन राज्यों में है, कर्नाटक में है कि नहीं, महाराष्ट्र में है कि नहीं, पश्चिम बंगाल में है कि नहीं, ठीक है, तो बिहार में है कि नहीं, मध्य प्रदेश में है कि नहीं, और भी जितने राज्य हैं, पंजाब में है कि नहीं। तो आप चेक कीजिए, अदर रिसोर्सेज से चेक कीजिए कि मतलब कहाँ कहाँ पे है और वहाँ पे कितनी सीटें हैं। जैसे उत्तर प्रदेश में सौ सीटें हैं कि नहीं है, तो इसी तरीके से अब और राज्यों का पता करिएगा कि वहाँ पे जो है कहाँ पे है और प्लस सीटें कितनी हैं, ठीक है। और जब मिल जाएगा तो उनको जो है अपने नोट में ऐड कर लीजिएगा। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, राज्य विधान परिषद के सदस्य की कितनी न्यूनतम आयु होनी चाहिए? पैंतीस साल, तीस, पच्चीस साल, तीस साल, पैंतीस साल, पैंसठ साल। कितनी, कितनी उम्र होनी चाहिए राज्य विधान परिषद के लिए? पैंतीस वर्ष, ठीक है, राज्य विधान परिषद के सदस्यों के लिए। आइए देखते हैं सोलह नंबर का क्वेश्चन, सभापति तथा उपसभापति का चुनाव विधान परिषद में किसके द्वारा किया जाता है? सभापति और उपसभापति का मुख्यमंत्री द्वारा, विधान परिषद के सदस्यों द्वारा, राज्यपाल द्वारा, लोकसभा की। तो भाई विधान परिषद के सदस्यों का चयन करना है तो विधान परिषद के सदस्यों के द्वारा ही तो होगा सभापति और उपसभापति का चुनाव, ठीक है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, सत्रह नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, विधान परिषद की न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए? तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस। तो विधान विधान परिषद में जो है कितनी संख्या होनी चाहिए? चालीस संख्या होनी चाहिए। विधान परिषद की न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए? चालीस।
अठारह नंबर का क्वेश्चन, विधान परिषद किसकी तरह एक अस्थायी सदन होता है? तो लोकसभा की तरह, राज्यसभा की तरह, मंत्रिमंडल की तरह, मंत्रिपरिषद की तरह। तो हमारा किसकी तरह? राज्यसभा की तरह। जैसे राज्यसभा हमारी कभी भंग होती है? नहीं, हमारी राज्यसभा कभी भंग नहीं होती। यह एक अस्थायी सदन है और उच्च सदन कहलाता है। इसी प्रकार से राज्य में विधान परिषद हमारा एक अस्थायी सदन होता है, उच्च सदन कहलाता है। ठीक है, यह कभी भंग नहीं होती। हर दो साल में जो है इसके एक तिहाई सदस्य क्या होते हैं? सेवा मुक्त हो जाते हैं। ठीक है, इतनी बात राज्यसभा में भी ऐसे ही इसी तरीके से होता है। ठीक, तो वही जो केंद्र में हो रहा है वही चीज़ें यहाँ पे राज्य में हो रही है। विधान परिषद के एक तिहाई सदस्य कितने वर्ष में पदमुक्त हो, हो जाते हैं? तो देखिए ये क्वेश्चन आ ही गया, प्रत्येक दो वर्ष। बी वाला ऑप्शन सही है। तो उम्मीद कर रहा हूँ जो है ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था और आप लोगों को ये सेशन अच्छा लग रहा होगा। ये हमारा कॉल या व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, ठीक है, इनको ध्यान से आप लोग देख लीजिए। और इन जो है जो कॉल या व्हाट्सएप करना चाहते हैं, कॉल या व्हाट्सएप करके लिंक प्राप्त कर सकते हैं, फ्री क्विज से जुड़ सकते हैं। और पहली बात ये जो है जो ग्यारह एम पर फ्री क्विज हो रही है। दूसरी बात, जैसे अगर कोई कोर्स लेना चाहते हैं या एक मार्च से जो हमारा नया कोर्स स्टार्ट हो रहा है ना दो महीने का, इस पर हम लोग ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो अगर इस पर इसमें एडमिशन जारी है, अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो ज़रूर से ज़रूर एडमिशन ले लीजिए। दो महीने में बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है पूरा पीडीएफ के फॉर्म में आपको नोट्स मिल जाएगा और तैयारी भी आप लोगों को करवा दी जाएगी। ठीक, तो जो हमारे कोर्सेज चल रहे हैं उनके बारे में अगर हम बता दें, ये देखिए हमारा कोर्स है, वीडियो का हमारा कोर्स है, कोर्स है ये, ये लेखपाल का है, ये मेंस का बैच चल रहा है। प्री के लिए जो टेस्ट लेना चाहता है ऑनलाइन तो वो पंद्रह तारीख से चल रहा है, आप उसे ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। इस कोर्स के बारे में ही हम बता रहे हैं जो हमारा एक मार्च से शुरू हो रहा है। ठीक है, अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो ज़रूर से ज़रूर जो है इसको ले लीजिए। ठीक है, क्योंकि एक मार्च से लगातार जो है तीस अप्रैल तक ये टारगेट बना के चला जाएगा कि आपका पूरा जो है सब्जेक्ट वाइज जो है रिवीजन और रिवीजन भी करवा दिया जाए और आप लोगों को जो है एक नोट्स के फॉर्म में आपको एक नोट्स बनवा दिया जाए प्रॉपर। ठीक, तो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये कोर्स चलने वाला है और अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसमें एडमिशन ज़रूर ले लें। आज के लिए बस इतना ही, आगे अगला जो है वीडियो आपको कल मिलेगा। ठीक है, और प्रैक्टिस करते रहिए, दबा के पढ़ते रहिए। चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कमेंट करके अपने सुझाव ज़रूर दे सकते हैं, आपको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, क्या अच्छा लग रहा ख़राब लग रहा। ठीक है, कमेंट तो कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।